ठंड शुरू होते ही हमारे तरफ चावल की रोटियाँ, chawal ke fare, pitha, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा बनाई जाती है, खाई जाती है और बहुत ज़्यादा अच्छी भी लगती है। तो आज मैं बना रही हूँ chawal ke fare और ये बहुत ज़्यादा इजी है बनाना, साथ ही साथ काफ़ी हेल्दी और टेस्टी भी लगते हैं खाने में। तो आप इसे ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, इवनिंग में बना सकते हैं, कभी भी बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे ना कि चावल का आटा ले लेंगे। देखिए ये जो chawal ke fare होते हैं ना, चावल के आटे से भी बनाई जाती है, साथ ही साथ गेहूँ के आटे से भी बनाई जाती है। आप चाहें तो सूजी से भी बना सकते हैं, सेम तरीका फॉलो कीजिएगा, आपको जिससे पसंद हो आप बना सकते हैं। वैसे ट्रेडिशनली ये चावल के आटे से ही बनाई जाती है। तो मैंने यहाँ पर दो कप चावल का आटा लिया है और इसमें मैंने नमक ऐड किया एक चम्मच के करीब और इसे मिक्स कर देंगे। अब क्या करेंगे कि इसे गर्म पानी से गूँथेंगे। तो यहाँ जो पानी है ना, गुनगुना नहीं है, गुनगुना से थोड़ा ज़्यादा ही गर्म है। तो स्टार्टिंग में आप इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करें और इसे चम्मच से मिक्स करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म है तो आप हाथ से मिक्स नहीं कर सकते हैं। धीरे-धीरे ये जब थोड़ा ठंडा होने लगे तो आप हाथों से इसे मिक्स करें और इसका एक सॉफ्ट सा आटा गूँथ करके तैयार करें। आटा जो यहाँ पर बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए। उसके बाद इसमें लास्ट में एक चम्मच के करीब तेल ऐड कर देंगे और आटे को यहाँ पर चिकना कर लेंगे। आटा बहुत ही आसानी से एकदम स्मूथ हो जाता है और इसे हैंडल करना बहुत ज़्यादा आसान होता है। तो आटा मैंने यहाँ पर गूँथ लिया है, इसे अभी रख देंगे ढक करके दस से पंद्रह मिनट तक के लिए, ताकि जो आटा है ना थोड़ा सा फूल जाए। तब तक हम क्या करते हैं ना कि इसकी स्टफिंग की तैयारी करते हैं। तो मैंने यहाँ पर अदरक, मिर्च, धनिया, साथ ही साथ लहसुन ले लिया और लहसुन की जो क्वांटिटी है ना थोड़ी सी ज़्यादा रखेंगे, क्योंकि जब ये स्टीम होती है ना तो इसमें से जो लहसुन का फ्लेवर है ना वो कम हो जाता है। तो लहसुन की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखिएगा तो खाने में बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो मैंने यहाँ पर दस से बारह लहसुन की कलियाँ, साथ ही एक इंच अदरक का टुकड़ा ऐड किया है, दो हरी मिर्चें। अगर आप थोड़ा और तीखा पसंद करते हो तो मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा लीजिएगा। साथ ही दो सूखी लाल मिर्च ऐड करी है। इसमें बहुत बहुत कम तेल मसाले डलते हैं और ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। अब मैंने यहाँ पर लिया आठ से दस काली मिर्च और साथ ही एक से डेढ़ चम्मच मैंने यहाँ पर जीरा लिया है। सारे को मिक्सी के जार में ऐड कर देंगे। साथ ही मैंने यहाँ पर एक छोटा सा टुकड़ा हींग का लिया है। हींग की क्वालिटी अच्छी लीजिएगा तो इसमें बहुत ही अच्छा हींग का टेस्ट आएगा। सारे को अब क्या करेंगे कि बिना पानी डाले दरदरा सा पीस लेंगे। तो मिक्सर को मतलब दस सेकंड के लिए चलाएं, बंद करें। तो देखिए यहाँ पर ये इस तरह से दरदरा पिस जाएगा। वैसे घर तरफ ना इसे सिलवट्टे में मतलब पीसी जाती है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो अगर आपके पास अगर सिलवट्टा होना तो आप उसी में पीसिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर ले लिया है थ्री बाय फोर कप चने की दाल और इसे मैंने चार से पाँच घंटे तक के लिए अच्छे से भिगो के रख दिया था। अब क्या करेंगे, इससे सारा पानी निकाल लेंगे और मिक्सर के जार में ऐड कर देंगे।
और इसे ना बिल्कुल भी फाइन नहीं करना है, दरदरा पीस करके तैयार करना है। और पीसते समय आपको थोड़ा सा भी पानी का यूज़ नहीं करना है। आप एक बार चलाएं, मिक्सर को बंद करें और इसे थोड़े से चम्मच से मिक्स करें और वापस से इसे पीसें। अब देखिए जो chawal ke fare होते हैं ना, अलग-अलग जगहों में अलग-अलग नाम से जानी जाती है। थोड़ा मोड़ा बनाने का जो तरीका होता है डिफरेंट डिफरेंट होता है। आपके यहाँ क्या बोली जाती है और आप लोग इसे कैसे बनाते हैं ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। देखिए जो दाल है ना उसे बारीक नहीं करना है, हल्का सा दरदरा ही पीसना है। बिना पानी डाले आप रुक रुक कर मिक्सर को चलाएंगे ना तो दाल यहाँ पर अच्छे से दरदरी पिस जाती है। तो इसे मैंने सेम बाउल में निकाल लिया जिसमें मैंने अदरक मिर्ची कूट करके रखी थी। अब इसमें क्या करेंगे कि धनिया ऐड करेंगे। तो बारीक बारीक धनिया को मैंने यहाँ पर चॉप कर लिया है और साथ ही इसमें नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक की क्वांटिटी परफेक्ट रखिएगा तो खाने में भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। एक बार यहाँ पर इसे मिक्स कर लेंगे। जो हमारी स्टफिंग है ना तैयार हो गई है। मैं इसमें हल्दी डालना भूल गई थी तो मैंने यहाँ पर एक पिंच हल्दी ऐड किया है। ऑप्शनल है, डालना चाहें तो डालिएगा, अगर अदरवाइज स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद जो यहाँ पर चावल का आटा है ना वो भी थोड़ा सा फूल गया है, तो हाथों में थोड़ा सा तेल या फिर पानी लगा लें और वापस यहाँ पर आटे को गूँथ करके चिकना कर लें। अब क्या करेंगे, इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ ले लेंगे और इसे पेड़े की तरह कर देंगे। मतलब सिंपली आप हाथों से इसे दबाएंगे ना तो ये आराम से इस तरह से फैल जाती है, क्योंकि आटा यहाँ पर काफ़ी सॉफ्ट है क्योंकि हमने इसे गर्म पानी से गूँथा था। उसके बाद ये बीच में दाल की स्टफिंग रखेंगे और दोनों साइड से इसे अच्छे से चिपका देंगे इस तरह से उठाते हुए। देखिए यहाँ पर जो फर्रा है बन करके तैयार हो गया है एक। इसी तरह से हम क्या करेंगे कि बाकी के फर्रे बना करके तैयार करेंगे। तो बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत ही फटाफट से बन जाती है, बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसे बनाने में। अगर आप यहाँ पर आटे को नरम लगाएंगे ना तो ये बहुत ही आसानी से हाथों से ही फैल जाता है, आपको बेलन की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बहुत ही फटाफट से बन करके तैयार भी हो जाती है। देखिए बहुत जगह पे स्टफिंग की जाती है, बहुत जगह पे नहीं, कहीं कहीं लंबा लंबा बनाया जाता है हाथों से। हमारे साइड मतलब झारखंड बिहार में इसी तरह से बनाई जाती है। मुझे कमेंट करके बताइएगा आप लोग भी कि कैसे बनाते हैं। और देखिए यहाँ पर जो फर्रे हैं मैंने यहाँ पर सारे बना कर, मैं सारे नहीं मतलब आधा मैंने बना करके तैयार कर लिया है। इसे मैं स्टीम कर लूँगी, फिर मैं बाकी का बनाऊँगी। तो मैंने यहाँ पर स्टीमर चढ़ा दिया, उसमें हम एक गिलास के करीब पानी ऐड कर देंगे। साथ ही एक छोटा सा मतलब नींबू का टुकड़ा ऐड किया ताकि नीचे में जो वाइट दाग पड़ते हैं ना वो नहीं पड़ेंगे। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ Oddy Ecobake प्लेट को लाइन अप करने के लिए। तो ये हंड्रेड परसेंट इको फ्रेंडली है, नॉन स्टिकी है, नॉन ग्रीसी है। तो हम इसे रख देंगे प्लेट के ऊपर और एक एक करके अपने फर्रे रख देंगे सारे। बहुत लोग फरा बोलते हैं, फर्रे बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते हैं।
तो मैंने यहाँ पर रख दिया है सारा। अब क्या करेंगे, इसे स्टीमर में डाल देंगे और 12 से 15 मिनट तक के लिए इसे स्टीम कर लेंगे। फ्लेम को मीडियम ही रखिएगा। अब मैं यहाँ पर बनाऊँगी एक धनिया की चटनी जो इसके साथ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो मैंने यहाँ पर धनिया, साथ ही अदरक, हरी मिर्ची, लहसुन ऐड किया है और एक टमाटर ऐड किया है। नमक ऐड कर देंगे, आधा छोटा चम्मच जीरा ऐड करेंगे, साथ ही आधा नींबू का रस ऐड करेंगे, जिससे कि इसमें एक बहुत ही अच्छा कलर आएगा और खट्टा लगेगा खाने में। और इसे मैंने ग्राइंड कर लिया तो हल्का सा दरदरा ही मैंने इसे रखा है ताकि जो टेस्ट है ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगे। इस तरह से दरदरी चटनी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आती है। आप लोग चाहें तो इसे फाइन पीस भी सकते हैं। देखिए यहाँ पर 12 मिनट हो चुके हैं और जो फर्रा है ना यहाँ पर बन कर के तैयार हो गया है। जब आप इसे छुएंगे ना तो ये हल्का सा स्टिफ हो जाएगा, मतलब छुएंगे थोड़ा हार्ड लगेगा, तो आप समझ जाएं कि ये रेडी हो गया है। देखिए आप चाहें तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं, बट मैं इसमें एक तड़का मारूंगी। गरम गरम खाएंगे तो ऐसे ही अच्छी लगती है, लेकिन जब नेक्स्ट डे खाएंगे ना तो इसमें एक तड़का मारे, उससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। कढ़ाई में तेल ऐड किया है मैंने, साथ ही थोड़ी सी राई और एक सूखी लाल मिर्च ऐड करी है और इसमें सारे फर्रे ऐड कर देंगे एक एक करके। ऊपर से मैं यहाँ पर थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ ताकि देखने में और भी अच्छा लगे। आप चाहें तो हल्का सा हल्दी और नमक ऐड कर सकते हैं। जब मैंने आटे को गूँथा था ना तभी मैंने नमक ऐड किया था और दाल में भी नमक है तो मैंने यहाँ पर ऊपर से नहीं ऐड किया है। देखिए यहाँ पर इसे अच्छे से दो से तीन मिनट तक के लिए भून ले। उसके बाद इसमें बारीक कटा हरा धनिया ऐड कर देंगे। और देखिए यहाँ पर जो फरे हैं कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं देखने में, बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है और बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। आप इसे मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, शाम में आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। चटनी के साथ मैंने इसे सर्व किया है। आशीष को टेस्ट कराते हैं कि उन्हें कैसा लगा ये। तो आशीष और मुझे दोनों को ही इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद आती है, दोनों ही बहुत ज़्यादा मन से खाते हैं। आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। ट्राई कीजिएगा इस सर्दी में और पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.